हेलो स्टूडेंट्स, आज जो हम पहला टॉपिक पढ़ेंगे वो है behaviour of light at the interface of two media. जो दो मीडिया हम कंसिडर करेंगे, वन है एयर और दूसरा है एक ग्लास स्लैब। सपोज यहाँ पे एक ग्लास स्लैब है और इस ग्लास स्लैब के ऊपर आके लाइट गिर रहा है, तो ये हम लोगों का इंसिडेंट रे है। अभी एंगल ऑफ इंसिडेंस निकालने के लिए हम लोग एक नॉर्मल ड्रॉ कर रहे हैं। तो नॉर्मल क्या होता है? एक लाइन जो सरफेस के ऊपर हमेशा परपेंडिकुलर रहता है। तो ये एंगल कितना है डिग्री है? 90 डिग्री है। तो ये लाइन का नाम है इंसिडेंट रे। ये इंसिडेंट रे एक एंगल क्रिएट करता है विद this normal, जिसको हम बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, और उसको रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल लेटर आई से। तो यहाँ पे जब लाइट आके गिरेगा तो दो फेनोमेनन होंगे, एक है रिफ्लेक्शन और दूसरा है रिफ्रैक्शन, जिनको हम इलेबोरेटली बाद में पढ़ेंगे। तो जो इंसिडेंट लाइट है और जो इंसिडेंट रे है उसका कुछ पार्ट क्या होगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो ये हम लोगों का रिफ्लेक्टेड रे है। रिफ्लेक्टेड रे एक एंगल क्रिएट करता है विद this normal, जिसको बोलते हैं हम एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो इंसिडेंट रे का एक पार्ट क्या हो गया, रिफ्लेक्ट हो गया, और दूसरा पार्ट क्योंकि ये ग्लास है तो ये इंसिडेंट रे का एक पार्ट इस ग्लास में भी जाएगा। तो क्योंकि ग्लास एयर से थोड़ा डेंसर होता है, तो जब लाइट रे एयर से ग्लास में जाएगा ये थोड़ा बैंड हो जाएगा, किसके तरफ, टुवर्ड्स नॉर्मल। ये क्या है, ये हम लोगों का नॉर्मल है। देखो जब इंसिडेंट रे एयर से ग्लास में जा रहा है तो थोड़ा बेंड हो गया है, किसके तरफ, नॉर्मल की तरफ। ये जो फेनोमेनन है इसको हम बोलते हैं रिफ्रैक्शन। ये जो, ये जो रे है यहाँ से यहाँ तक जो रे है इसको हम बोल रहे हैं रिफ्रैक्टेड रे, और ये एक यहाँ पे एंगल क्रिएट करता है, इसको बोलते हैं हम एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो यहाँ पे एक्चुअली और भी एक फेनोमेनन हो रहा है, उसका नाम है एब्जॉर्प्शन। क्या होता है, लाइट जब ग्लास में एंटर कर रहा है तो थोड़ा लाइट क्या करता है, ग्लास एब्जॉर्ब कर लेता है। जितना लाइट वो एब्जॉर्ब करता है this is the absorb light. तो यहाँ पे एक्चुअली तीन फेनोमेनन हो रहे हैं। वन है रिफ्लेक्शन, वो कहाँ से हो रहा है? फ्रॉम the upper surface. दूसरा फेनोमेनन क्या हो रहा है? रिफ्रैक्शन। ये कब हो रहा है? जब ये इंसिडेंट लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जा रहा है। और तीसरा जो फेनोमेनन हो रहा है वो है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन कहाँ पे हो रहा है? एब्जॉर्प्शन हो रहा है यहाँ पे इनसाइड द ग्लास. तो जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है तो ये तीन फेनोमेनन हो सकते हैं। अगर ये पूरा ओपेक होता तो लाइट पेनेट्रेट नहीं करता, यहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होके बैक हो जाता। लेकिन क्योंकि ये ओपेक नहीं है, इसका मतलब लाइट उससे पास करता, पास कर सकता है। तो जब ये पास करेगा थोड़ा लाइट यहाँ पे एब्जॉर्ब हो जाएगा और यहाँ पे रिफ्लेक्शन होगा। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो टॉपिक मैं डिस्कस करूंगा वो है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, जो थोड़ा बहुत आप लोगों ने क्लास टेन में पढ़ा है। तो इसके लिए मैं क्या कंसिडर कर रहा हूँ, मैं एक प्लेन मिरर कंसिडर कर रहा हूँ। तो ये एक प्लेन मिरर है जो आप लोग हमेशा यूज करते हो खुद को देखने के लिए। तो ये एक प्लेन मिरर है। ये क्या है? ये एक नॉर्मल है। नॉर्मल हमेशा कितना डिग्री क्रिएट करता है? 90 डिग्री विद द सरफेस. तो इसका 90 डिग्री है। अभी ये बन गया हम लोगों का इंसिडेंट रे। रे अभी तक नहीं बना है, इस पे एरो देना पड़ेगा। तो ये बन गया है हम लोगों का इंसिडेंट रे। अभी जो इंसिडेंट रे नॉर्मल के साथ एंगल बनाता है उसको बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस, जिसको हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं। अभी देखा गया है from experiment as well as from theory, जो हम लोगों का रिफ्लेक्टेड रे होगा वो सेम एंगल बनाएगा विथ नॉर्मल। ये हम लोग क्या, क्या है? ये हम लोग का रिफ्लेक्टेड रे है और वो कितना एंगल बना रहा है? वो आर एंगल बना रहा है, जिस ये है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो from theory as well as experiment से ये पता चला है कि हम लोग का जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है और जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है वो हमेशा क्या होता है? समान होता है। अगर हम एंगल ऑफ इंसिडेंस को इंक्रीज करेंगे तो हम लोग का एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी इंक्रीज करेगा। जब सपोज हम लोग एंगल ऑफ इंसिडेंस को क्या कर देंगे, जीरो कर देंगे, तो हम लोग का एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी जीरो बन जाएगा। ये कब होगा? अगर लाइट ऐसे गिरता है, सपोज ये वही प्लेन मिरर है, और ये हम लोगों का नॉर्मल है। सपोज हम लोगों ने लाइट को कैसे यहाँ पे इंसिडेंट करवाया है, अलोंग द नॉर्मल, तो अलोंग द नॉर्मल होगा तो यही नॉर्मल है और यही इंसिडेंट रे है। अभी देखो कितना एंगल है दोनों के बीच में, जीरो डिग्री है। तो from first law of reflection हम बोल सकते हैं कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी कितना होगा, जीरो डिग्री होगा। तो जीरो डिग्री होगा तो वो कैसे बैक करेगा, वो सेम पाथ में बैक कर जाएगा। तो ये किसका एग्जाम्पल है, यहाँ पे आई भी जीरो है, आर भी जीरो है। तो हम अगर अदर वैल्यूज भी लेते हैं, जितना भी आप एंगल आई का वैल्यू लोगे आर का वैल्यू उतना ही होगा। लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन चाहिए, क्योंकि हम लोग का जो सरफेस है वो क्या होना चाहिए, स्मूथ होना चाहिए। अगर ये सरफेस रफ होगा तो हम लोगों को ये जो चीज़ है थोड़ा डिफरेंट वे से मिलेगा, वो मैं बाद में आपको डिस्कस करूंगा। अभी जो हम लोगों का सेकेंड लॉ है, सेकेंड लॉ क्या बोलता है कि हम लोगों का इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल एक ही प्लेन में रहेगा हमेशा। तो ये कौन सा प्लेन होगा, देखो ये जो मैं एक डॉटेड प्लेन ड्रॉ कर रहा हूं, ये देखो एक डॉटेड प्लेन है। एक्चुअली ये प्लेन कहाँ पे है, ऑन द बोर्ड. ये इंसिडेंट रे भी बोर्ड के ऊपर है, ये रिफ्लेक्टेड रे भी बोर्ड के ऊपर है और ये नॉर्मल भी बोर्ड के ऊपर है। और ये तीनों किसके ऊपर लाई कर रहे हैं, ये तीनों लाई कर रहे हैं ऑन द प्लेन. ये जो डॉटेड प्लेन है ये तीनों के ऊपर, ये तीनों उसी प्लेन पे लाई कर रहे हैं। तो इस प्लेन का हम एक नाम भी दे सकते हैं कि प्लेन ऑफ रिफ्लेक्शन, यानी जिस प्लेन में क्या हो रहा है, रिफ्लेक्शन हो रहा है। और ये तीनों किस पे एग्जिस्ट कर रहे हैं, incident ray, reflected ray and normal, तीनों इस प्लेन के ऊपर लाई कर रहे हैं। ये है आपका सेकेंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन कि incident ray, reflected ray and normal तीनों एक ही प्लेन में लाई करेंगे। स्टूडेंट्स, जो हम लोग का सरफेस है हमेशा स्मूथ नहीं होता है। अगर हम स्मूथ सरफेस लेते हैं तो हम लोगों को क्या मिलेगा ये हम लोगों ने अभी देखा है। लेकिन अगर हम लोग एक रफ सरफेस लेते हैं, जैसे एक सरफेस है ए ओ एस है, रफ है, तो उसमें अगर हम लोग रिफ्लेक्शन कंसिडर करेंगे, सपोज ये एक प्लेन मिरर है लेकिन ये रफ है, ये स्मूथ नहीं है, तो उसमें रिफ्लेक्शन कैसे होगा। देखो मैंने एक रे ड्रॉ किया है, ये एक इंसिडेंट रे है। अभी देखो ये सरफेस थोड़ा कर्व है, यहाँ पे थोड़ा स्मूथ है, यानी वो प्लेन है, तो हम उसको इसका नॉर्मल ऐसे होगा। तो ये हम लोग का एंगल ऑफ इंसिडेंस है और ये लाइट इस तरफ रिफ्लेक्ट करके जा रहा है, इस रे में कुछ प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर हम लोग एक दूसरा इंसिडेंट रे कंसिडर करते हैं, सपोज यहाँ पे इस पॉइंट पे मैं एक दूसरा इंसिडेंट रे कंसिडर कर रहा हूं, देखो ये जो दो रेज है ये दोनों पैरेलल टू ईच अदर है, तो रिफ्लेक्टेड रे भी पैरेलल होना चाहिए, मगर ऐसा नहीं होगा, क्योंकि देखो इस पॉइंट में नॉर्मल कैसा होगा। अगर हम इस जगह पे एक प्लेन कंसीडर करते हैं, ये एक इमेजिनरी प्लेन है, तो नॉर्मल यहाँ पे ऐसा होगा। देखो ये जो नॉर्मल है, अब वो इसका नाम हम लोगों ने नाम दिया है एन वन और इसका नाम दिया है नाम एन टू, ये दोनों पैरेलल नहीं है। जो हम लोग का एन वन नॉर्मल है और एन टू नॉर्मल है, दोनों पैरेलल नहीं है। तो ये जो हम लोग का एंगल होगा, ये एंगल अगर I one है और ये एंगल I to है, तो I one and I two कभी भी इक्वल नहीं होंगे। तो लाइट जो रिफ्लेक्ट करेगा इस सरफेस में, इस सरफेस से, यानी यहाँ से इस पॉइंट से, यानी पॉइंट सपोज इसका पॉइंट नाम दिया वन, इसका नाम दे दिया टू, तो जब वो टू से रिफ्लेक्ट करेगा तो देखो कैसे रिफ्लेक्ट करता है लाइट, ऐसे रिफ्लेक्ट कर रहा है। यहाँ पे एंगल जो बन रहा है वो क्या है, are to है, I two and R two समान है by law of reflection, but यहाँ पे जो आर वन है और are to है वो समान नहीं है। क्यों समान नहीं है? क्योंकि हम लोगों का I one और आई टू समान नहीं है। तो देखो ये लाइट इस तरफ रिफ्लेक्ट हुआ है और ये लाइट इस तरफ रिफ्लेक्ट हुआ है, दोनों में ही लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो हुए हैं, क्योंकि I one and R one समान है और I two and R two समान है, यानी लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन फॉलो हुए हैं। बट क्योंकि सरफेस थोड़ा क्या है, रफ है, इसलिए उसका नॉर्मल क्या है, N one N two parallel नहीं हुए हैं, इसलिए हम लोगों का जो रिफ्लेक्टेड रेज है, यानी ये एक रिफ्लेक्टेड रे है और ये दूसरा रिफ्लेक्टेड रे है, वो पैरेलल नहीं हुए हैं। यही कॉज है हम सारे चीज़ को देख पाते हैं। देखो हमारे सामने जो भी चीज़ है वो एक्चुअली रफ है, मैक्सिमम चीज़ें रफ होते हैं। इसी कारण हम जिस भी एंगल से उस ऑब्जेक्ट को देखें हमको वो चीज़ दिखाई देते हैं। बट अगर वो सरफेस क्या होगा, स्मूथ हो जाएगा, तब सिर्फ इसी कंडीशन में I is equal to R होगा तो आपको वो चीज़ दिखाई देगा। बट क्योंकि हर चीज़ रफ है, इसका मतलब क्या है, हर एंगल से लाइट जा रहा है। अगर हम एक ही जगह पे एक पॉइंट से इस पॉइंट से इस पॉइंट में जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, नॉर्मल चेंज हो जा रहा है। तो हम जिस भी एंगल से देखें वो चीज़ हम लोगों को विजिबल होता है, क्योंकि हर चीज़ को क्या होता है, रफ होता है। अगर वो स्मूथ होता तो इसी कंडीशन में आपको ये चीज़ दिखाई देता है। सब यहाँ पे जैसे हम लोग आंख रखेंगे तो ये चीज़ हम लोग को विजिबल है, अगर हम यहाँ पे भी आग रखते हैं तो हम लोग को ये चीज़, ये पॉइंट इस जगह से विजिबल है, इसका नियर अबाउट पॉइंट देखो, यानी ये जो पॉइंट है इस जगह से विजिबल है, तो हम आग को जहाँ पे भी रखेंगे वो चीज़ हम लोग को विजिबल होगा। लेकिन अगर सरफेस स्मूथ हो तो ऐसा नहीं होगा। देखो अगर हम लोग एक स्मूथ सरफेस लेते हैं और वहाँ पे लाइट आके ऐसे गिर रहा है, ये नॉर्मल है, तो रिफ्लेक्टेड लाइट इस तरफ जाएगा। तो अगर आपका आँख यहाँ पे रखोगे तो ही आपको ये चीज़ विजिबल होगा। सपोज आपने आँख यहाँ पे रख दिया तो ये चीज़ जो लाइट गिर रहा है वो आपको विजिबल नहीं होगा। तो आपको आँख को कहाँ पे रखना पड़ेगा, हमेशा इस कंडीशन में, यानी I is equal to R में रखना पड़ेगा, तो ये चीज़ विजिबल होगा। सपोज मैंने दूसरा एक रे ड्रॉ किया है, वो भी ऐसे रिफ्लेक्ट करेगा क्योंकि दोनों का नॉर्मल जो है एन वन एन टू क्या है, पैरेलल है। तो यहाँ पे ये अगर I one है, ये भी क्या होगा, I one होगा, ये अगर आर वन है ये भी आर वन होगा। तो इंसिडेंट रे अगर पैरेलल है तो रिफ्लेक्टेड रे भी पैरेलल होगा। कब? जब आपका सरफेस क्या होगा, स्मूथ होगा। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, इसके साथ रिलेटेड एक फिजिकल एग्जाम्पल है। जैसे जब सब रात में हम लोग जब गाड़ी चलाते हैं, जो हम लोग का रोड होता है, सपोज एक ड्राई डे है, यानी कोई बारिश नहीं हुआ है, तो हम लोग उस रोड को क्लियरली देख सकते हैं। जब गाड़ी से आके लाइट रोड में गिरता है उसको हम क्लियरली देख सकते हैं। सपोज अगर एक ड्राई डे है तो रास्ता क्या होगा, थोड़ा उबड़ खाबड़ होगा, यानी अप एंड डाउन होगा, रास्ता तो हमेशा स्मूथ नहीं होता है। Suppose this is the road और आप इस रोड से जा रहे हैं, ये आपका व्हीकल है, जिस कार से आप जा रहे हैं ये आपका कार है, और इस कार से लाइट जाके गिर रहा है कहाँ पे, यहाँ पे लाइट है और लाइट जाके गिर रहा है रोड पे, और ये इंसिडेंट रे है, तो यहाँ से बहुत सारा लाइट आके गिर रहा है, तो लाइट रिफ्लेक्ट होके ड्राइवर के आंख में जब जाता है तब उस चीज़ को देख पाता है। देखो तो ये लाइट सिर्फ इस डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट नहीं होगा, ये हर डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट होगा, हर डायरेक्शन में ये लाइट जा रहा है। ये लाइट क्यों जा पा रहा है? Because ये सरफेस क्या है, ये सरफेस रफ है। लेकिन अगर ऐसा होता, सपोज बारिश हुआ है, यानी मैं रात का बात बोल रहा हूँ, रात में बारिश हुआ है, तब क्या होगा, एक्चुअली रास्ता ऐसे थोड़ा अप डाउन था, लेकिन बारिश के कारण क्या होगा, आपका पूरा रास्ता आपका प्लेन बन जाएगा। ये क्या है, ये एक्चुअली वाटर है, ये एक्चुअली वाटर है। ये आपका क्या था, ये एक्चुअल रोड था आपका, और ये बारिश होने के कारण क्या हुआ है, आपको जो रोड है एकदम समान दिखाई दे रहा है। तब अगर आप गाड़ी से जा रहे हो उसी रोड पे तो क्या प्रॉब्लम होता है, देखो सपोज यहाँ से लाइट जाके गिर रहा है यहाँ पे, तो क्या होगा, क्योंकि सरफेस एकदम स्मूथ है, यहाँ पे अगर हम एक नॉर्मल ड्रॉ करते हैं तो ये क्या हो गया हम लोग का एंगल ऑफ इंसिडेंस, और लाइट किस तरफ जाएगा, by laws of reflection light जाएगा इस तरफ, यानी ये बन गया है angle of reflection I R, और ये दोनों समान होंगे। तो लाइट देखो, लाइट इस तरफ घूम के नहीं आ रहा है, ये जो ड्राइवर यहाँ पे जो बैठा है उसको लाइट दिखाई नहीं देगा, वो किस तरफ जा रहा है। अगर सपोज इस तरफ दूसरा एक कार आ रहा है जिस कार में दूसरा एक ड्राइवर बैठा है, तो वो लाइट जो लाइट रिफ्लेक्ट हो रहा है वो जाएगा दूसरे ड्राइवर के आंख में, तो उसको क्या होगा, गाड़ी चलाने में प्रॉब्लम होगा। और इस ड्राइवर को क्या प्रॉब्लम होगा, इस ड्राइवर को रोड ठीक से दिखाई नहीं देगा, क्योंकि यहाँ से कुछ लाइट रिफ्लेक्ट करके नहीं आ रहा है। तो अगर रेनी डे है और आप रात में व्हीकल चला रहे हो तो आपको केयरफुली चलाना पड़ेगा, क्योंकि आपको ज़्यादा लाइट आपको नहीं मिलेगा जिससे आप रोड को देख सकते हो। लेकिन अगर रात के टाइम में बारिश नहीं हुआ है तो रास्ता क्या होगा, थोड़ा उबड़ खाबड़ रहेगा, तो इससे लाइट जो रिफ्लेक्ट होके आपके आंख में आएगा, आप उसको क्लियरली देख पाओगे। स्टूडेंट्स, जो चीज़ हमें अभी डिस्कस किया है उसको, उसका थोड़ा दो नाम है। जैसे अगर सरफेस क्या हो, रफ हो, तो लाइट वहाँ पे आगे अगर पैरेलल रेस गिर रहे हैं तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो सारे पैरेलल्स नहीं होते हैं, वो डिफरेंट डायरेक्शन में जाते हैं, क्योंकि हम लोग को पता है कि यहाँ इस सरफेस में जो नॉर्मल्स ड्रॉ करेंगे वो पैरेलल्स नहीं होंगे। यहाँ पे जो नॉर्मल होगा, यहाँ पे जो नॉर्मल होगा क्या होगा, वो डिफरेंट होगा, यानी वो पैरेलल्स नहीं होंगे। सपोज यहाँ पे जो नॉर्मल होगा ये अगर ऐसा होता है तो यहाँ पे इसका नाम दे दिए एन वन, यहाँ पे जैसे नॉर्मल होगा ये हो जाएगा ऐसे, इस जगह में जाएंगे तो नॉर्मल हो जाएगा ऐसे। तो नॉर्मल डिफरेंट होने के कारण क्या होता है, लाइट डिफरेंट डायरेक्शन में जाते हैं, लेकिन इंसिडेंट रेज हमेशा पैरेलल रहते हैं। तो इस रिफ्लेक्शन का नाम है डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, जो जनरली होता है क्योंकि मैक्सिमम सरफेस क्या होते हैं, रफ होते हैं।
और जो दूसरा रिफ्लेक्शन है जहाँ पे जो सरफेस एकदम स्मूथ है तो वहाँ पे क्या होता है, हम लोग का जो इंसिडेंट रे जो एंगल बनाता है वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के समान होता है। और अगर हम वहाँ पे बहुत सारे रेज ड्रॉ करें पैरेलल टू ईच अदर, बहुत सारे रेज अगर ड्रॉ करें parallel to each other after reflection, वो क्या रहेंगे, वो हमेशा पैरेलल रहेंगे। क्यों पैरेलल रहेंगे? क्योंकि यहाँ पे जो नॉर्मल्स है, जिस भी पॉइंट पे नॉर्मल करो, इसको नाम दे दिया एन वन, इसका नाम दे दिया एन टू, इसका नाम दे दिया एन थ्री। देखो N one, N two, N three तीनों पैरेलल है, इसलिए हर रिफ्लेक्टेड रे पैरेलल होता है। उसी चीज़ को हम अगर हम एक लेजर से एक्सपेरिमेंट करें with rough surface and smooth surface, तो हम लोगों को वो देखने में मिलेगा। सपोज ये एक रफ सरफेस है, इसके ऊपर अगर आप लेजर लाइट गिराओगे तो क्या होगा, आपको लाइट हर डायरेक्शन में देखेगा कि लाइट जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, हर डायरेक्शन में थोड़ा बहुत लाइट मिलेगा। मगर वो अगर एक स्मूथ सरफेस है, सपोज ये क्या है, ये एक प्लेन मिरर है, वहाँ पे अगर लाइट को आप ऐसे गिराओगे तो जो भी रिफ्लेक्टेड रेस होगा वो हमेशा क्या रहेगा, पैरेलल रहेगा। तो इस टाइप के रिफ्लेक्शंस में जहाँ पे सरफेस स्मूथ है उसको बोलते हैं Specular रिफ्लेक्शन, और जहाँ पे सरफेस क्या है, रफ है, उसको बोलते हैं हम डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। स्टूडेंट, रिफ्लेक्शन में एक बहुत ही मजे का टॉपिक है, उसका नाम है रेट्रो रिफ्लेक्शन। वो कब होता है? सपोज हम लोगों ने दो मिरर लिए हैं, ये मिरर, ये दोनों मिरर ऐसे हैं कि दोनों में एंगल कितना है, 90 डिग्री है। ये एक मिरर है, प्लेन मिरर है, और ये दूसरा प्लेन मिरर है, और दोनों को ऐसे प्लेस किया गया है कि दोनों में एंगल कितना है, 90 डिग्री है। अगर हम इसमें एक इंसिडेंट रे को गिराते हैं, ये हम लोग का इंसिडेंट रे है, ये ऐसे रिफ्लेक्ट होगा और रिफ्लेक्ट होके ऐसे घूम के आएगा। तो देखा गया है, अगर मैं इसमें नॉर्मल ड्रॉ करता हूँ और ज्योमेट्री यूज करता हूँ, तो देखा गया है कि इंसिडेंट रे और parallel ray, sorry reflected ray हमेशा पैरेलल रहते हैं। तो ये अगर हम लोग का इंसिडेंट रे है और ये हम लोग का क्या है, फाइनली रिफ्लेक्टेड है, यहाँ पे एक बार रिफ्लेक्शन हो रहा है, यहाँ पे दो बार रिफ्लेक्शन हो रहा है, यानी फाइनली रिफ्लेक्टेड है ये है। तो ये हम लोग का वन रे, रे टू और ये रे थ्री है। तो देखा गया है कि अगर हम लोग का दो मिरर के बीच में एंगल 90 डिग्री है तो इंसिडेंट रे और जो फाइनली इमर्जेंट रे है यानी रे वन एंड रे थ्री हमेशा पैरेलल रहते हैं। तो इस फेनोमेनन का नाम बोला गया है रेट्रो रिफ्लेक्शन। यहाँ पे हमने कितने मिरर यूज किए हैं, ओनली टू मिरर्स। लेकिन अगर हम यहाँ पे एक थर्ड मिरर यूज करते और उसको ऐसे लगाते कि वो जो नेक्स्ट, वो जो थर्ड मिरर है वो थर्ड मिरर परपेंडिकुलर टू क्या होगा, फर्स्ट एंड सेकंड है। यानी अगर हम यहाँ पे एक ऐसा मिरर लगा देते, जो पहले वाले मिरर एंड सेकंड वाले मिरर दोनों के साथ क्या है, परपेंडिकुलर रहता, तो वहाँ पे सेम फेनोमेनन होता। लेकिन अगर हम दो मिरर यूज करते हैं तो वो में फेनोमेनन जो होता वो टू डी फेनोमेनन होगा। यहाँ पे जो हो रहा है वो टू डायमेंशनल फेनोमेनन है, यानी वो एक प्लेन में एग्जिस्ट कर रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक थर्ड मिरर लगाता हूँ तो वहाँ पे थ्री डायमेंशनल फेनोमेनन होगा। वहाँ पे भी सेम होगा, वहाँ पे भी इंसिडेंट रे और फाइनली इमर्जेंट रे रहेगा जो पैरेलल रहेगा, लेकिन वहाँ पे वो थ्री डायमेंशनल होगा, यानी आपको एक मोटा सा बीम मिलेगा। इसी टेक्निक को यूज किया गया था in Apollo mission. Apollo mission क्या है? जो, जो नासा ने जो, अ, ह्यूमंस को भेजा था in moon for starting the moon, उसका नाम है अपोलो मिशन। तो वो अपोलो मिशन में इसी एक चीज को इंस्टॉल किया गया था ऑन मून। तो सपोज ये हम लोगों का मून है और उस मून में क्या बैठाया गया था, एक three D retro reflector. Retro reflection है फेनोमेनन का नाम, और जिस चीज को हम लोग ऐसे बनाते हैं उसको बोलते हैं रेट्रो रिफ्लेक्टर। ऐसे रेट्रो रिफ्लेक्टर को कहाँ पे बैठाया गया था? On moon. और क्या किया जाता है, हम लोगों के अर्थ से लाइट को छोड़ा जाता है, कहाँ पे? उस रेट्रो रिफ्लेक्टर पर। तो सपोज अगर ये हम लोग का अर्थ है, हम लोग यहाँ से क्या कर रहे हैं, लेजर लाइट छोड़ रहे हैं, कहाँ पे? ऑन रेट्रो रिफ्लेक्टर, जो कहाँ पे है? On moon. ये हम लोग का अर्थ है और ये हम लोग का मून है, और यहाँ पे एक रेट्रो रिफ्लेक्टर को बैठाया गया है जो क्या करता है, लाइट को फुल्ली बैक कर देता है। तो वहाँ से लाइट क्या होगा, आफ्टर रिफ्लेक्शन वो बैक करके अर्थ में आके पहुंचेगा। तो अगर ये अर्थ में आके पहुँच रहा है, हम लोग को तो स्पीड ऑफ लाइट पता है कितना है, three into ten to the power eight metre per second. और जब हम लाइट को भेज रहे हैं, जब लाइट घूम के हमारे पास आ रहा है, इस टाइम को भी हम मेजर कर सकते हैं with the help of stop watch. तो हम लोगों को क्या पता है, टाइम भी पता है। Suppose it is T seconds. तो हम लोग को स्पीड पता है, टाइम पता है, तो हम लोग डिस्टेंस निकाल सकते हैं S equal to V T use करके। यहाँ पे वी टी नहीं होगा, यहाँ पे होगा सी टी। तब हम जब इस टाइम को और इस चीज को यहाँ पे बैठा देंगे, then we can find out the distance between earth and moon. ये जो डिस्टेंस निकाला गया है बाय this technique, उसमें दिखाया गया है कि उसका एक्यूरेसी क्या है, प्लस माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर है, यानी बहुत ही अच्छा रिजल्ट निकाला जाता है बाय this method.
ये जो रेट्रो रिफ्लेक्शन का प्रिंसिपल है ये एक दूसरे जगह पे भी यूज़ किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा जब हम व्हीकल से रात में मूव करते हैं, रात में जहाँ पे कुछ रोड में इंस्ट्रक्शन लिखा होता है वो चीज़ ग्लो करता है। सपोज हम लोगों ने एक इंस्ट्रक्शन को कंसिडर किया है, सपोज एक जगह पे लिखा है स्टॉप, ओके, ये चीज़ रात में ऐसे दिखाई नहीं देगा क्योंकि इसमें क्या नहीं है, कोई लाइट नहीं है। बट जब आप एक व्हीकल लेके उसके सामने जाओगे तब जब आपका व्हीकल का लाइट उसमें जाके गिरेगा, जब इस व्हीकल का लाइट यहाँ पे जाके गिरेगा तब ये चीज़ विजिबल होता है। तो ये चीज़ कैसे विजिबल होता है? तो एक्चुअली क्या होता है, ये जो हम लोग का ऑब्जेक्ट है जिसमें स्टॉप लिखा है उसमें क्या होता है, वहाँ पे भी रेट्रो रिफ्लेक्शन का प्रिंसिपल ही यूज होता है। वहाँ पे स्फेरिकल रेट्रो रिफ्लेक्टर यूज होते हैं, यानी लाइट जाके इस ये जो चीज़ स्टॉप लिखा है ना उसमें ऐसे बहुत सारे स्फेरिकल क्या है, रेट्रो रिफ्लेक्टर है। तो सपोज ये पॉइंट है, इस पॉइंट में एक है जिसको मैंने बड़ा करके ड्रॉ किया है, तो उसमें लाइट जाके गिरता है, उसके बाद यहाँ पे रिफ्लेक्शन होता है, उसके बाद यहाँ से रिफ्लेक्शन होता है और लाइट फिर से घूम के आता है। तो इसमें थोड़ा डिफरेंट है। पहले में क्या है, हम लोगों ने यूज़ किया था, हम लोगों ने मिरर यूज़ किया था फॉर थ्री डी रेट्रो रिफ्लेक्शन, हम लोगों ने थ्री मिरर यूज़ किए थे, टू डी के लिए दो मिरर, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, हम स्फेरिकल रेट्रो रिफ्लेक्टर यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम इसमें मिरर लगाएंगे तो ये बनाना बहुत ही क्रिटिकल हो जाएगा। तो ये स्टॉप लिखा होता है, इस स्टॉप में हर पॉइंट में क्या है, ऐसे रेट्रो रिफ्लेक्टर है। तो लाइट्स जब यहाँ पे जाके गिरेगा, यहाँ से ये घूम के कहाँ पे आएगा, ये भी घूम पे ड्राइवर के आंख में आएगा, तो इजीली यहाँ पे वो दिखाई देगा। यहाँ पे एक्स्ट्रा लाइट का ज़रूरत नहीं है। जब ये गाड़ी इधर से चला जाएगा तो ये फिर से इनविजिबल हो जाएगा। तो ऐसे जितने भी इंस्ट्रक्शन लिखे होते हैं आप लोग देखोगे जब लाइट वहाँ पे गिरता है तब ये ग्लो करता है, तभी दिखाई देता है, क्योंकि वो क्या है, हर एक रेट्रो रिफ्लेक्टर्स है, वहाँ पे बहुत सारे रेट्रो रिफ्लेक्टर्स है और वहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट होके ड्राइवर के आंख में आता है, तब वो चीज़ विजिबल होता है।